नमस्कार दोस्तों, आप देख रहे हैं Panyal Study और आज हम डिस्कस करने वाले हैं पेपर पंचायत ऑडिटर का। फर्स्ट पार्ट हमने ऑलरेडी डिस्कस कर दिया है, ये पार्ट टू है। तो चलिए देखते हैं कौन कौन से क्वेश्चन हैं इसमें। पहला है, निम्नलिखित में से किसके द्वारा रेबीज होता है? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन सी, विषाणु के कारण। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किसके किरणिन निष्कर्षित की जाती है? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन डी, इनमें से कोई नहीं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस खाद्य फसल में सर्वाधिक मात्रा में प्रोटीन होता है? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन डी, सोयाबीन में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बेकरी में ब्रेड बनाने में यीस्ट का प्रयोग होता है क्योंकि यह, तो इसका राइट आंसर है ब्रेड को नरम और स्पंजी बनाती है। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पांडा किसके समान कुल का है? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन सी, भालू। नेक्स्ट है, संजीवों की मूल संरचनात्मक और कार्यात्मक इकाई है, तो इसका राइट आंसर है कोश। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट है, दांत और हड्डियों में मजबूती और कठोरता किसके कारण आती है? तो इसका राइट आंसर है कैल्शियम से। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट है, जंतुओं की खुराक में क्या सम्मिलित है? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन सी, सेलुलोज। ये इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, शरीर में श्वेत रक्त कोशिकाओं का मुख्य कारक है, कार्य है, तो इनका मुख्य कार्य है शरीर के रोगों से सुरक्षा प्रदान करना। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट है, मानव शरीर की सबसे बड़ी धमनी है, तो इसका राइट आंसर है महाधमनी। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मानव शरीर में उत्सर्जन का महत्वपूर्ण कार्य कौन करता है? तो इसका राइट आंसर है वृक्क। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर है किडनीज। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किसकी कमी से गोइटर होता है? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन डी, इनमें से कोई नहीं। नेक्स्ट है, कौन से द्रव की वाष्पन दर सर्वाधिक होती है? तो इसका राइट आंसर है अल्कोहल। ऑप्शन डी इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पैराबंगनी किरणों का जल उपचार में किस रूप में प्रयोग हो सकता है? तो इसका राइट आंसर है विसंक्रामक। ऑप्शन डी इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ब्लैक बोर्ड रंग में काला क्यों दिखता है? तो इसका राइट आंसर है यह सभी रंगों को सोखता है। ऑप्शन डी इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट है, विद्युत बल्ब के अंदर क्या भरा होता है? तो इसका राइट आंसर है आर्गन। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जल का क्वथनांक किस पर निर्भर है? तो इसका राइट आंसर है वायुमंडलीय दाब पर। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सा तत्व रेडियो सक्रिय नहीं है? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन सी, जर्कोनियम।
जर्कोनियम। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट है, लोहा और जस्ते की परत चढ़ाने की प्रक्रिया को कहते हैं तो इसको कहते हैं गैल्वेनाइजेशन। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट है, कोका कोल कोला का खट्टा स्वाद किसके कारण है? तो इसका राइट आंसर है फास्फोरिक अम्ल के कारण। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सी हिमाचल प्रदेश की सुदूर पूर्व पर्वत श्रृंखला है? तो इसका राइट आंसर है जास्कर। ऑप्शन डी इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट है, कालिदास ने किसका देवात्मा के रूप में वर्णन किया है? तो इसका राइट आंसर है हिमालय का। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा जिला नए हिमालय का भाग है, हिमाचल का भाग है सॉरी। तो इसका राइट आंसर है यह सभी, कांगड़ा, कुल्लू, लाहौल स्पीति, ये तीनों। ऑप्शन डी इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, चीनी यात्री हेनसांग ने किस झील की को लोहित्य सरोवर कहा था? तो इसका राइट आंसर है चंद्रताल झील को। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाला हिमाचल प्रदेश की किस नदी की सहायक नदी है? तो ये है व्यास नदी की सहायक नदी। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, धार झंझियार किस किला का किला किसने बनाया था? तो धार झंझियार का जो किला है वो किसने बनाया था? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन सी संसार चंद ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गोरखाओं के विरुद्ध हिंडूर और खैलूर के सरदारों के बीच संधि स्थापना किस ब्रिटिशर ने महान भूमिका निभाई थी? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन ए डेविड ऑटरलोनी ने ऑटरलोनी ने। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, चंबा के किस शासक ने अपने राज्य में चूहों की हत्या पर रोक लगाई थी? तो इसका राइट आंसर है इनमें से कोई नहीं, ऑप्शन डी इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट है, हिमाचल प्रदेश के किस जिले में सुप्रसिद्ध गुफा मंदिर दियोट सिद्ध स्थित है? तो दियोट सिद्ध स्थित है हमीरपुर में। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से किसके द्वारा जासवान राजसी राज्य की स्थापना की गई थी? तो इसका राइट आंसर है पूरब चंद। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हिमाचल प्रदेश के किन्नौर जिले में कौन सा फूलों का त्योहार है? तो इसका राइट आंसर है option A Ukhyag. Option A इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट है, हिमाचल में गज ग, गर्जा क्या है? इसमें दिख नहीं रहा है, सॉरी। हिमाचल में गर्जा क्या है? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन डी लाहौल का दूसरा लोकप्रिय नाम। ऑप्शन डी इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट है, हिमाचल प्रदेश के मंडी ज़िले का एकमात्र आर्थिक खनिज कौन सा है? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन बी सैधव। ये इसका राइट आंसर है ऑप्शन बी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, शिमला में अनाडेले में किस वर्ष में महारानी विक्टोरिया के सम्मान में वाइस रिगल नृत्य आयोजित किया गया था? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन ए 1839 में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हिमाचल प्रदेश में किस स्थान पर हिमालयन पर्वतीय राज्य क्षेत्रीय परिषद का मुख्यालय स्थित है? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन ए शिमला में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ब्रिटिश से शत्रुता और अशिष्टता रखने वाला एकमात्र राजा कौन था? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन ए बुशहर का शमशेर सिंह है। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हिमाचल प्रदेश के किस वर्ष केंद्र शासित प्रदेश बना? हिमाचल प्रदेश किस वर्ष केंद्र शासित प्रदेश बना? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन बी एक नवंबर 1956 को। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हिमाचल प्रदेश के किस ज़िले में नया महिला पुलिस स्टेशन खोला गया है? तो इसका राइट आंसर है इन सभी, यानी कि सोलन, चंबा और हमीरपुर में। ऑप्शन डी इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट है, हिमाचल प्रदेश में प्रमुख बैंक उत्तरदायित्व किस बैंक को दिया गया है? तो इसका राइट आंसर है यह सभी, यानी कि पीएनबी, एसबीआई और यूसीओ बैंक, यूको बैंक, ये तीनों ऑप्शन डी इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हिमाचल प्रदेश में अदरक विकास स्टेशनों की कुल संख्या कितनी है? तो इसका राइट आंसर है एक। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट है, हिमाचल प्रदेश में किस स्थान पर भेड़ प्रजनन फॉर्म स्थित है? तो इसका राइट आंसर है ज्यूरी में। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस देश में हिमाचल प्रदेश वन पारिस्थितिक जलवायु शोधन परियोजना को बाह्य रूप से सहायता की? तो ये की है जर्मनी ने। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट है, हिमाचल प्रदेश में कुल कितने श्रम न्यायालय सह औद्योगिक अधिकरण स्थापित किए गए हैं? तो इसका राइट आंसर है दो। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट है, हिमाचल प्रदेश में किस स्थान पर फोर एम डब्ल्यू सौर परियोजना शुरू की गई है? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन ए जाहो में। ये इसका राइट आंसर है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, हिमाचल प्रदेश पर्यटन विकास निगम की स्थापना किस वर्ष हुई? तो इसका राइट आंसर है उन्नीस सौ बहत्तर में। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट है 2011 की जनगणना के अनुसार हिमाचल प्रदेश की साक्षरता दर कितनी है? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन बी 82.80 परसेंट। नेक्स्ट है, हिमाचल प्रदेश में निम्नलिखित में से किस स्थान पर केंद्रीय प्लास्टिक इंजीनियरिंग और प्रौद्योगिकी संस्थान स्थित है? तो इसका राइट आंसर है बद्दी में। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में कोरोना वायरस महामारी के बीच केंद्रीय मंत्रालय ने कितने वर्ष तक एम पी एल ए डी कोष की को अस्थायी रूप से स्थगित किया है? तो इसका राइट आंसर है दो वर्ष। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में कोविड नाइन्टीन से संबंधित निजी क्षेत्रों, एनजीओ और अंतर्राष्ट्रीय संगठनों से समन्वय बनाने के लिए भारत सरकार द्वारा गठित की गई समर्थ समिति का अध्यक्ष कौन है? तो इसका राइट आंसर है अमिताभ कांत। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट है नेक्स्ट है ब्रॉक्स चिड़ियाघर जहाँ विश्व में पहली बार कोविड नाइन्टीन पॉजिटिव बाघ पाया गया, किस देश में स्थित है? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन ए यूएसए में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ऑपरेशन संजीवनी के अंतर्गत भारत में हाल ही में किस देश को आवश्यक दवाइयाँ और खाद्यान्न की आपूर्ति की गई है? तो इसका राइट आंसर है option D Maldives. Next question है, हाल ही में किस अंतर्राष्ट्रीय खेल कार्यक्रम के कोंग कोंग लियन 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 और चेन चेन शुभकर प्रस्तुत किए गए हैं? तो इसका राइट आंसर है option option C Asian Games, ये इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस राज्य सरकार ने हाल ही में पढ़ने में असक्षम बच्चों के लिए विशेष पाठ्यपुस्तक तैयार करने की घोषणा की है? तो इसका राइट आंसर है उत्तर प्रदेश। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर है। आज की इस वीडियो में फ़िलहाल इतना ही। Thank you so much.